इस लिए डीनेटिव डीजाइज वो डीजाइज होते हैं जो और टार एंदर हो जाते हैं तो हम उनके बारे में फोड़ा से पढ़ेंगे डी-माइलनेटिंड डीजाइज सबसे पहले देखते हैं जो तेजी से इंपल्स ट्रांस्मिट करती है उस वह खराब होना शुम हो जाती है तो उसके अंदर क्या होता है माइलन डिस्ट्रक्ट हो रही है लेकिन एक्जॉन बागी दो है वह बचावा है वह किस तरह के नाम है उनके डिजीजिस के वह दो तीन नाम है एक मल्टिपल स्क क्या सकते हो और जो है वह साइलेंट है लेकिन अगर आप इसका असल बोलो के तो जियान बागेर सिंड्रोम इस तरह करके उसकी पिर एक्यूट डिस्टेमिनेटर एंट सेफलोमेलाइटिस ठीक है यह जो तीन इंदर माइलेंट जो वह दिस्ट्रॉय हो जाती है इसे डी मेडियेतिट समझा जाता है इसको तो जब ये इंवुर्यमेंट और जीन इंट्राइक्शन होते हैं तो हलेशे टैप से एक्ट्रीश तो वाइरस या यह यह शकश्यून प्रक्टर और इसके अंदर क्या होता है सिर्फ सिस्टम में दी माइलनेशन नहीं होती तो यहां चांट जो ब्रीगो टेंडियुक्त रजाइट उनका काम ही होता है जैसे कि श्वान से पर बाते हैं उनके प्रॉडूस करते हैं आप गाते हैं इस तरह से स्टम में होते हैं तो जब मैंतिब लुए सेंटिन रिट की अंदर रहे तो वहां की जो मालें प्रडूसिंग सेल्ज रहे हैं टीक है और इसके वियुए से कई जगा झाल रहना इंदर और ब्रेंट के अंदर और इल्टर इल्ट लेकी अधिरार में इसे यह मिलते हैं और इन थे इंडर की तरफ इंडिकेट करें तर उसके बाद रियाक्टिव ग्लायोसिस का मतलब क्या है जो ग्लायल सेल्स के इलावा सपोर्ट करते हैं पर इन्दर आ जाते हैं एक यह उलीगोटेंडर साइट से वह आ जाते हैं कि सभी एक हांकर आपको एक आश्याप्ल है कि जो जाते हैं वह घर से वह करते हैं और जद करते हैं चुम को घरते हो जूल करते हैं कुछ करते हैं कि हमारा एक चला गया है हम बाकी ज्यादा हो जाते हैं लेकिन फाइदा कुछ नहीं होता है अच्छा क्लिनिकल साइन्स सिंप्टम्स क्या है बिटा यह इस तरह का बिमारी एक तो डिपैंट करेगा कि ब्रेन का कौन सा हिस्सा इंग वाइस करते हैं दूसरी यह कि हमारी है कि बहुत ज्यादा हो जाएगी पur जादा होगी ठीक हो जाएगी ठीक है भिस्लोली पावर स्थाटूट हो जाएगी सबसे पहले यह जो चीजें आइंट को घाकी जोईरें पर प्रॉब्रम होगे और ब्लैडर कंट्रोल का लॉस हो सकता है का सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इपॉर्टेट स्थे रोस खेंद अभी चीजिए ज्याना कि अक्सर इस्म्ट्रमाटिक होता है तो बाकी चीजिए हो नहीं तो लेंगिंगे इन में श्रूर आती है किविक्र ठीक है, intention tremor होता है, कोई काम करने कुछ कर तो हाथ फिलना शुरू हो जाते हैं, और scanning speech, speech का एक special pattern होते हैं, जिसमें close speech होती है, यह तीनों चीज़ें एक अठी होती हैं, तो शायद उसको multiple sclerosis है, तो यह जो रेट में दो चीज़ें लखी ही, बड़ी important है, बाकी science symptoms हो ना हो, यह बने जरूर हो सकते हैं, ठीक हैं, अच्छा, इसका diagnosis कैसे करते हैं, इसके अंदर आप CSF क इसका tap करके देखोगे, तो उसका analysis करोगे, तो इसके अंदर gamma-globalin जादा होगी, ठीक है, और उस gamma-globalin के अंदर oligo-clonal bands होते हैं, यह मुफिलिक जब आपकी antibodies को देखा जाता है, जब उनको आप मुफिलिफ lab tests के अंदर देखते हैं, तो उसका कुछ हिस्सा होता है, जो bands की फाम में नदर आता है, और the tests, ठीक है, उसको oligo-clonal bands कहते हैं, वह आम तोर पे यह शो कर रहे होते हैं कि कोई virus है, यह immune reasons हैं पीछे, जो जिसकी विजा से यह हो रहा है, तो अगर gamma-globalin जादा होई भी है, और oligo-clonal bands आ रहे हैं, तो there is a viral immune reason behind it, ठीक है, यह आपको myelinated areas, तोड़े तोड़े नजर आ रहे हैं, क्या cause है, auto-immune, females में जैदा, families में जाता है, pairing with the problems, nystagmus, दो जीजे नजर आती हैं, अब VN problems थे, किस तना की problems होते हैं, diplopia, दो-दो नजर आता है, blurry VN होता है, dysarthria, बोलने में में मसला है, dysphagia, समझने में मसला, 20s to 40s के अंतर मसला होता है, stick लेकर चलना पड़ता है, paralysis हो सकता है, lower limbs का, muscles बहुत, बहुत spasm में होते हैं, चलने में मसला होता है, चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, और इसके इलावा, जो आपका, अगर, जो आपका, अगर, जो आपका, अगर, जो आपका होते हैं, तो urinary retention हो जाती है, के जो मसल्स हैं, ब्लैडर के इंतर में मसल्स होते हैं, जब वो मसल्स ज्यादा कांट्रैक्ट करेंगे, तो फिर यूरिनेशन नहीं होने देंगे, तो स्वेसे urinary retention होती है, constipation हो जाती है, खीक है, इस तरह से मुक्तिर्फ सिम्टम्स होते हैं, अब दूसरी कॉस जो है, डी लेकिन वो इस वाइरस के बाद, उस देर बाद, द्रेट पर इंपक्ट हो गया, ठीक है, यह सब्सक्रा जाता है कि इस माइट पी डिलेड हाइपर सेंसितिविटी रेक्शन, यानि कि या तो यह इनसान पुरा रिकावर कर जाता है, लेकिन कई तफ़ा डेथ भी हो जाती है और इसके अंदर भी वाइट स्प्रेड डी माइलिनेशन होती है, माइलिंग फ्रोटीन, माइलिंग जो हो खतम हो जाती है, नियूरॉन्स के ओपर से, जो गयान बाद यह सिंड्रोम है, यह भी डी माइलिनेटिंग डिजीज है, लेकिन बेटा, सबसे इंपॉइंट चीज इसकी यह कि परिफरल नर्स पर अटाक करता है, जो हमने मुल्टिबल स्पिरोसिस किया था, वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम की नर्स पर एप्रैक्टा रहा था, इसकी सब ज़्यदा इंसिदेंस जवान लोगों में होती है, वारें इंफेक्शन होता है, यह कोई इम्यून र नर्वस सिस्टम में जब भी आपको मसल वीकनेस आएगा ना, उसका मतलब होता है कि फालच की तरफ जा रही है, ठीक है, मसल वीकनेस के बाद इवेंचली प्रैलिस हो जाता है, मसल वीकनेस का मतलब यह है कि अपना, आप मसल नहीं हिला पा रहे है, तो इवेंचली जा में पर जाती है, रेस्पिरेटरी फेलियर, इसमें जो डेथ होती है, वो रेस्पिरेटरी फेलियर, जब रेस्पिरेटरी सिस्टम की नर्वस, उनके मसल्स, रेस्पिरेटरी मसल्स होते है, उनको कंट्रोल करने वाली नर्वस जब इंपक्ट होती है, तो रेस्पिरेटरी म इसका मतलब क्या है अनके बीच में जो रेशियोए वो सही नहीं रहती है और जो जैसे पी हमने सीएसे के अंदर पड़ा था प्रोटीन होती हैं लेकिन सेल काउंट इतना जएदा नहीं होता उसको अगर आपको सीएसेफ में नदर आ जाए तो वह इंपॉर्टन इंडिकेशन है कि शायद इसको ग्यान बागे सिंड्रोम हो रहा है ठीक है पॉसिबली आटेम्यून मुक्तिलिफ वैक्सिनेशन के साथ इसका लिंक है रैस्पिरेटरी अच्छा इससे पहले जो वाइरल इल्निस होती है वह बहुत इंपॉटन है या वो रैस्पिरेटरी इंफेक्शन होगा वाइरल या इंटेस्टाइन का इंफेक्शन होगा इधर इपुड़ बी जियाई इंफेक्शन और रैस्पिरेटरी इंफेक्शन उसके बाद जो है आटो इम्यून रेक्शन होता है और वो फिर जाके नर्व को इन्वाल करता है और इकी टीमाइलिनेशन शुरू कर देता है ठीक है कुछ घंटाओ से तिनों के अंदर अंदर मसला शुरू हो जाते है और हल्ल हल्की मसल्स जो हो फ्ल पीजरो होना शुरू हो जाती है ओर लॉठ कीशन के tikuesta कि मसल्स अ और यांग होती है और बावल ब्लैठर इसके आप के अगए Degenerative Diseases Degenerative Diseases में हमारे पास वो डिज़ीज़ है जो ओल्ड देज में होती है अब मुफ्तरिफ ब्रेन के मुफ्तरफ इसों में मुफ्तरफ डिज़ीज़ होती है जो कॉर्टक्स है जो ब्रेन का उपर वाला पॉर्ट है उसमें अगर मसला हो तो डिमेंशियाज या अलजायम इस छो के आपका मोटर सिस्टम को क्ट्रोल कर रही होती है आपके बॉड़ी की मूव्मेंट्स को तो उन पर इपक्त होता है तो पारगिंसन डिजीज हो जाता है फिर उसके लावा स्पाइन और साइरिबेलर प्रॉपलम्स होती है जिसके अंदर हो जाता है अगर चलने में मसले cerebellum में जब होते हैं, motor neurons के अपर मसला हो तो फिर muscle atrophy हो जाती है, let's talk about these one by one, पहले हमारे पास आगे Alzheimer's disease, सबसे dementia की ना 5-6 types होती है, सबसे common जो type है dementia की Alzheimer's disease है, Alzheimer's disease 60 साल की यह पर शुरू होता है, अक्सर family 10% जो इसका family inheritance होती है और 40 years के आसपास जो है, वो काम शुरू हो चुका होता है, लेकिन आके जाके इसके symptom नज़राते हैं, cause पता नहीं है, एक amyloid gene होता है, amyloid, amyloid gene का जो expression है, वो abnormal हो जाता है, उसके nutrition होती है, और इन लोगों में coline acetyl transferase deficiency होती है, जो acetyl coline, जो की neuro transmitter है, जो जो उसके बिराने में जो एक enzyme बड़ा important है, उसकी deficiency होती है, और एक और nucleus bacillus होता है, मेनर्ड का, उसके अंदर alteration होती है, this is a nucleus in the brain, a collection of cell bodies, findings क्या होती हैं, आपको, इसके science symptoms क्या नज़र आते हैं, slowly slowly progressive होता है, eventually intellectual, intellectual, जो आपकी capacity हो, टिरेट होना शुरू हो जाती है, slowly slowly slowly, पहले recent memory loss शुरू होता है, फिर उसके बाद long time memory loss होता है, फिर उसके बाद eventually आपको पढ़ना, लिखना, सब कुछ भूलना शुरू हो जाता है, अपना ख्याल भी नहीं रख सकते हैं, आप, motor illnesses होती हैं, आपके legs पगएरा में चलने फिटने में मसले होते हैं, contractures develop हो जाते हैं, मतलब stiffness होती है, मुद्रिफ जगहों पर अप्राइलस हो सकता है, और इसके लावा यह जब होता है, eventually, तो इसका मतलब है कि यह आखरी चीज़ें इसके बाद आपकी disease है, वो death की दिरफ progress कह रही है, अच्छा, histology में सब्सक्राइब के नीचे क्या नदर आता है, neurofibrillary tangles होते हैं, what are neurofibrillary tangles, filaments के धागों, च्छोटे-च्छोटे-धागे टाइप, उनके bundles बन जाते हैं, cytoplasm के अंदर, और थोड़े से वो बंदल जो हैं, वो microtubules, जो के एक important organelle है, inner cell, उससे निकले होते हैं, उससे निकले होते हैं, वो दोनों मिलके, एक छोटे-छोटे से जरात बनाते हैं, यह वो दोनों जमा हो जाते हैं, neurons के अंदर, cerebral cortex के neurons के अंदर, तो neurofibrillary tangles जोने कहत होते हैं, फिर neurotic plaques होते हैं, senile plaques, senile मतलब old age, इसके अंदर क्या होता है, कि एक nerve cell, reddish nerve cell, उसकी swelling हो जाती है, और cerebral cortex के अंदर, solar nerve cells की मुद्रिफ connections बन जाती हैं, collection बन जाती हैं, जमा हो जाते हैं, या वो hippocampus में जमा हो जाते हैं, या एमिदला में जमा हो जाते हैं, ठीक जो चीज जमा हो रही हैं, यहां पर nerve cells की collection, amyloidic type की protein है, तो यह जब जहां में जमा हो रहा है, तो आप फिर बता सकते हैं, कि अच्छा है, इसके लावा ग्लेरियरन लो वेस्कुलर डीजनेरेशन है, उसमें क्या होता है, कि कुछ ऐसे neurons, sorry, neurons की जो cell bodies हैं, उसके अंदर ज cells, वेक्यूल वाले, ज्यादा इमर्ज होना शुरू हो जाते हैं, उसके ग्रैनलो वेस्कुलर डीजनेरेशन कहते हैं, तो यह तीन चीज़ेगा, कि किस एरिया में हैं, और क्या हैं, क्योंकि यह बड़ा important है, यह आपकी pathology है, Alzheimer's confirm करने के लिए, आपके पास doctor, अगर उसके brain biopsy करता है, तो आपको भेज़ेगा, यह सारी की सारी की देखके बताना है, इसके इंतर नीरो फिरी टैंगल तो नहीं है, ग्रैनलो वेस्कुल डीजनेरेशन तो नहीं है, तो आपको पताना चाहिए कि क्या चीज है, अच्छा, morphological changes क्या होती है, ग्रैनलो झिए और बाकि पढ़ए, मतलब जो वेसल मतलब होते हैं, इसके लावा और यह वो क्या होती है, जो एक प्रोटीन होती है, एक तेंड फोटीन, वो जमाना शुरू हो जाती है, अदेंडराइंड स्के साइटोप्लाजम के अंदर, तो उनके अंदर जब जमाना शुरू हो जाती है तो उसे आप रेडिश रेडिश की नजर आती है कि माइक्रोस्कोप के नीचे रेडिश नजर आएगी इसके लावा अगर आप ब्रेन देखें तो उसकी ट्रोफी सी नजर आती है और कुछ नियूरॉन्स का लॉस नजर आता ह है फ्रंटल और हिपोकेमपल एरिया में सबसे ज्यादा आपको ब्रेन छोटा आइगा और उसके लावा है जो सल्काई है ऩो जाए रही है निश्वों के जो ने जो इप्रमएड है और जो फोल्यूइट-सपिंस और चोटा होगा जो ना ना वह पता कैसे चलती है वो ब्रेन ट्रॉफी नजर इस तरह से आती है कि जो इनके फोल्ड है और जो गायराई है यह ब्राइब जाएगा और जो गायराई है वो छोटे हो जाएगे तो इसका मतलब यह है सलकाई बड़े हो जाएंगे और गायराई जो है वो छोटे हो जाएंगे ठीक है तो सलकाई वाइडन हो जाएंगे और गायराई जो है वो नेरो हो जाएंगे कि के लावा आपको क्या नज़र आता है अच्छा अब यह चीजेंगे रहे हैं यह आपको डिक में वैसे भी नज़राती हैं तो जडूरी नहीं है कि हर इंसान के इंदे जिसके रापको जेशन नज़र आ रही है उसको जरूर अल्जाइमर हो खीक है तो नॉर्मल लोगों में भी यह नज़र आता है डाउन सिंड्रोम वारे लोग जो फॉर्टी एज तक जिंदा रहते हैं उनके इंदर भी नज़र आते हैं तो इसके लावा आपको बाकी क्लिनिकल साइंस इंपर भी पता होने चाहिए प् लॉस मैं कौन हो तुम कौन हो हम कौन है एनॉमिया का मतलब है कि नाम भूलता होता है चीजों का अप्रेग्जिया क्योंकि चीजों का गलत इस्तमाल होता है फून पकड़के बंदा जो हो पैन समझ के इसे लिखना शुरू कर देगा क्योंकि आइडेंटिफाइड कर सकेग अगनोजिया होता है कि जो फैमिलियर चीजे हैं या साउंड़ हैं या टेस्ट है या बाकी सेंसेशन हैं वो बंदे को भूल जाती है कि यह क्या थी एफेजिया का मतलब सभी से बंदा बोल नहीं सकता जो वर्ड जिसमें बोलने हैं ठीक है यह फाइव एजामर्स के कर्किन के चोटा हो जाता है बिया आको बिता इन पोटीन अगर यह वह इसके इलावा अगर अगर विवस्टी बात करें तो पार्किंस परकिंस आ जाता है आता है इंगल की मारी है किस तरह निसार्डर है बेटा यह के उपर से बहुता है और इसके साथ साथ छोटा स्लोली स्लोली जो जहनी आपका जो सोच का लेवल है वो डिक्लाइन हो शुनो है था आप सही तरह से सोच नी सकते और बिहेवरियल प्राब्लम्द होते हैं ठीक है और इसमें जो सबसे ज़्यादा चीज इंपोर्ट है जो डा कोरिया मुवमेंट्स नीजोब कोरिया मुवेंट्स होती है मसल वह मसल हो रहता है हम यहां यहां पर चोटा हो गया तो यह चोटा हो जाती है है दुधिंट्टेश जो है यह बेसिकली बेजल गैंगलिया के मुफिलिफ नुक्लिया के नाम है तो वह जब छोटे होना शुरू हो जाते हैं कौड़ेट नुक्लियस पुटम एंगलोबस पैलिडस तो वह आपको नजर आता है हंटिंग जिजीज में वह चोटे होते नजर आते हैं कम चोटे हंटिंग तेजीज वह वस उसके अंदर सबसे इंपॉर्टन चीज सबसे इंपॉर्टन चीज जो है कि निव इंफोर्मिशन जो है वह हंटिंग तेज में बंदा स्टोर कर सकता है और अल्जाइमर्स में नहीं कर सकता है इसमें जो स्पीच होती है लेकिन अकुरेट होती है में speech impact होती ही बहुत बुरी तरह से खीक है और जो recall है memory recall वह impair होता है right choice of words नहीं आता है लेकिन अगर आप उसको कुछ अलफाज बताओ जैसे बंदा कही तो कोई loves use करते वे बूल जाता है आप उसे धक्का लगाते हो जैसे कि एक्शल तुनों के साथ वायवास में होता है तो बहुत धक्के लगने से चल पड़ता है लेकिन जो इसको धक्का भी लगाओ गए तो नहीं चलेगा ठीक है motor memory जो है उसमें कोई नई चीज या कोई नया skill नहीं सीख सकता है लेकिन जो जो जाने नया skill या नया motor चीज जो हो सीख सकता है जो जिसमें उसके muscles involved हो पारकिंसन ड यह गेट शॉट और फास्ट होती जिसे fascinating at gate कहते हैं और cog wheel rigidity होती है या अगर आप हाथ अपना या elbow कर अपनी flex करने कुछ करेंगे तो लगी हल्की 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 slow cog wheel की तरह slow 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 bend होगी और tremor जो पिल रोलिंग होता है ऐसे जैसे हाँ हाथ में कोई cool सी पिल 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 क्या होता है वेटा corpus triatum brain का वो हिस्सा जो राइट और लेफ्ट cerebral hemispares को मिला रहा हो उसके अंदर dopamine जो निरा जो ट्रांस्मिटर है वो काम हो जाता है निरो ट्रांस्मिटर ठीक है फिर cog military intention tremor hallucinations भी होती है डिमेंशिया भी होता है और अगर आप इसको एल डोपा एक ब्र तो ब्रेन में दो जगें लोकिस रिलियस इंस अप्रेंशन लीगा जिनका काम reward के साथ reward के reward मैकनिसम में का काम है और इनका काम होता है in coordination and movement तो उनके अंदर को कलर्ड होते हैं ब्लैकिश से प्लूइश से कलर ग्रेश कलर होता है उसका कलर जो हो खतम होना शुरू हो जाता है जो जमाना शुरू होती है in the form of reddish spots in the cytoplasm of cells उन्हें लिवी बाडिस कहते हैं वह अलफा से नियुक्रियन प्रोटीन होती है पत्चास साल के बाद शुरू होगी ब्लैंड फेस होगा कोई इस पर इमोशन बगएर नजर नहीं आ सकेंगे क्योंकि फेस के मिसल्स इंपक्ट ह होते हैं पॉस्टर वह थोड़ा से स्टूप्त होगा आगे को जुकावा होगा फिल रोलिंग ट्रैमर होगा रोल करी जाएगा होगी है और इसके लाब मुवमेंट्स कभी कभार मेंटल डिट्रियरेशन भी हो सकती है ब्रैटी काइनेजिया स्लोनेस अफ मुवमेंट्स की क हो जाएगा ठीक है चलना शुरू करना मुश्किल होगा ठीक है इस तरह की चीजें होगी इसके अंदर है अगर कोई क्वेशन है बिटा तो पूछ लीजिए अथर्वाइज वियर्टा कोई क्वेशन है या नहीं है नहीं है नो सिर ठीक है बचो पित्यारी करो आप अपने मिल्ट्स की और होफिली इसके बाद इंशाला एक लेक्ट्र हो और है और इसके बाद भी एंड आर्पित्वाज़जी कि समरेचं के बाद अबट्री इसके बात क्लास लंगा एकाउस इसके लावा तो और क्लास नहीं होगी है पर विलसी क्या होता है है इल्श बेट फो यूर रजाल्स इंडे मिट्ज आई खेलाफ बेदाल, से दो फिया आए, दे एिएी नग्स लएकर लाफस अफसे